आज का जो हमारा topic है, वो है, STYCHIOMETRI का, STYCHIOMETRI के मुफती प्रोनिसेशन होती है, कुछ professors को STYCHIOMETRI बोलते हैं, आपको सुनने को मिलनेंगा ऐसे, कुछ इसको STYCHIOMETRI बोलते हैं, ठीक है, तो इसको प्रोनिसेशन जो भी है, आपने इसको याद रखने है STYCHIOMETRI एक word है, इसको spell आपने याद करें तो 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 को क्वांटीटेटिव रिलेशनों के दिन्त के कमिस्ट्टिन को क्वांटीटीटेटेटिव रिलेशनों में रियक्टेंट्टे के दर्मियान में के दो ही होते हैं जब रियक्शन हो रहे होते हैं तो रियक्शन में क्या होते हैं या तो रियक्टेंट्स होते हैं या फिर क्या होते हैं प्रॉडक्ट्स होते हैं तो यह दो चीज़ें होंगी या रियक्टेंट और प्रॉडक्ट इन दोनों के दर्मियान में अगर वो क्या बनाती है relation find करती है quantitative कि कितनी quantity थी कितने ग्राम रेक्टन थे कितने ग्राम प्रॉडक्ट बने तो इस सारी चीज को क्या बोलते होते हैं साइश यू मीट्स ने बोलते होते हैं इस चीज में in a ballast chemical equation के यह जो branch है यह कहती है कि reaction करवाने की जूरत नहीं है कि अगर हमने किसी इसको perform करना है उसके perform के बजाए क्या करें just math की calculation लगाएं और आपका answer निकलाएगा कि इस में कितने ग görाम reactant लिएक्ट करवाएं तो कितने गराम product बनेगी हमें खुद ही पघ चाहँएगा हमें actual इतने गराम reactant को react क्योंकी जूररत ही नहीं होगी बलके सिर्फब क्या कहेंगी अगर हम Azum का लगिए अगर इतने गराम reaction थे तो इतने गराम product बनेगी एक किमिस्ट्री की मैफ वाला हिस्सा है जैसे मैफ में हम कहते हैं कि हमारे पास इतने गराम कोई चीज है उसको आगे हमने करना मुफलिफ कन्वरेजन उस पर लगाते हैं सेम यहां पर मैफ इस्थमाल करेंगे हम अब क्या होता है दो केमिस्ट्री के जो मेन केमिस्ट्री जितने भी रियक्शन होते हैं कोई भी चीज होती है किसी किसम कभी chemical होगा वो इन दो लाओ को लाजमी फॉलो करेगा तो सेम यहां पर भी बैलेस्ट चैमिकल एक्वेशन जब बनाएंगे तो बैलेस्ट होगी तो उसमें यह दो लाओ को फॉलो लाजमी करवाएंगे ठीक है तो यहां पर कॉस्टन बनता है कि सारे शॉर्ट कॉस्टन मैंने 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 बहुत मशूर शॉर्ट कॉस्टन बनते हैं कि वह कौन-कौन से दो लाओ विच टू लाओ इंग जिसके अंदर स्टाइशियमेट्री करफिशन के अंदर दो बैसी अजंशंशनस कौन-कौन सी ओते हैं दो चीजें अजियूं करनी पड़ती है हमें कि दो चीज़ें वो रियल लाइफ के अतर नहीं होथी लेकिन हम मान लेते हैं कि होता है जैसा चीक है क्या होती है दो चीजे पहला और रियक्टेंट्स आर कंप्लीटली कनवर्टेड इंटू प्रॉडट्ट चीक है कि अब स्टाइशोमेटरी के एंफलेशन करने से पहले हम जब एक्वेशन देख रहे हैं तो एक्वेशन में मैथ कहता है हर चीज पूरी-पूरी क चीक है सारी से कंप्लीट हो जाती है तो यहां पर क्या होगा यह चीज कहती है स्टाइशोमेटरी भी कहेगी कि हर चीज कंप्लीट हो जाएंगे चीक है 100% कंप्लीट हो जाएंगे लेकिन मैं आपको मिसाल देता हूं कि अगर कभी हमने एक कोई बीकर है या कोई गिलास है ल तो क्या सारा पानी ट्रांसफर हो जाएगा लेकिन कैसे होगा उसमें आमने देखा होगा कि कुछ फ्यू ड्रॉप्स यहां पर रह जाते होते हैं इस गिलास के इंदर चीक है यागर आप में जल्दी-जल्दी मिखे रहे हैं आप क्या करें उसको काफी देर के लिए रखें इ आपिस करेंगे तो एन मुम्किन है की बीच में नमी रह जाएगी नमी का मतलब क्या होगा तब भी कुछ एक्टम्स जो हैं कुछ तब भी वाटर की क्या है मॉलीकूल्स वहां पर मुझूद हैं इस गिलास के अंदर अभी भी रेक्शन पूरा नहीं हुआ इसको काफी हरसा तो नमी उपर उड़ रही है सूख जाएगी रेक्शन को इदर जाना चाहिए तो यह दो प्रॉब्लम होते हैं के रियक्टेंट्स कंप्लीट्ली कंवर्ट हो रहे हैं प्रॉडक्ट में जो रियक्शन हमने खरवाना है वो पूरा होता है यह हम अज्यूम करेंगे ठीक है कि यह हम कहेंगे के रियक्शन कंप्लीट है सारा रियक्ट्स प्रॉडक्ट में अब हो गया है और दूसरा सब्सक्राइब करपकल एक और घानियुक्स है क्या है थोड़ा सा कम हुआ तो Chemistry में क्या होगा यह 2 reactionře क caucus को completely प्राइक्षिन कर ना पड़ता है यह droite क्यों करना पड़ता है यह धाक Uzum दिदेरनें नहीं होते निए सोड़ान अमांट भाद या या व्लेक्षिनों बीयों साइव versión भी नहीं होंगे तो यह तीसरा शाइब पहला शाइब परसन शाइब की डेपिनिशन दूसरा दो लॉग वहां किया जाते हैं और तीसरा शाइब करने की जुरत क्यों पढ़ती होती है कि प्रॉबल्म यह है कि इस स्टाइब में की कुछ लिमिटेशन थी किसमें केमिकल इमिटेशन क्या होती है chemical equation does not tell about the conditions or rate of reaction conditions के पारे में हमें नहीं बताती अब क्या होगा कि हमने वो कम temperature पे करेंगे तो reaction हो सकता होगा जादा पे करेंगे तो नहीं होगा या किसी और दरीक्या से हो जाएगा तो फिर ये calculation में problem होगा हम कुछ calculation करेंगे और अगर temperature साथ count ना किया गया तो फिर क्या होगा रांसर खलत आ रहे होगे हमारे पास तो इसलिए नहीं ये कहता है कि ना ही ये conditions बता सकती है ना ही ये rate of reaction बता सकती है तो फिर क्या होगा कुछ थोड़ा सा problem आएगा calculations में दूसरे डिमिटेशन क्या होती है some reactants जो होती है वो reactants जो होती है वो कहाँ पर क्या होती है of chemical equation जो कुछ reaction ऐसी है कि कुछ reaction ऐसी होंगे कि वो जो proceed ही नहीं होंगे equations तो लिखे जा सकती होती है उनके बारे में कि ये ऐस ये reaction होगा लेकिन जब real life में perform करते हैं तो पढ़े चलता है ऐसा reaction पॉसिबल ही नहीं है ठीक है वो compounds में ये जो reactants होते हैं वो stable इतने होते हैं कि बज़ दूसरे के साथ react ही नहीं करते ठीक तो इसलिए यहाँ भी क्या होगा ये दो limitations होती है chemical equation क्या करती है conditions और reaction के rate के बारे में नहीं बताती और दूसरा वो क्या होता है कि equation हमें क्या करती है कि ऐसे reaction भी लिखे में में जाते हैं कि जो real life में perform नहीं होते तो हम उसको साबित कैसे करेंगे real life में perform करके चीक है तो यह आपके चार questions कि चौथा question बनाना चाहिए कि चौथा बाइन जाता होता है question कि पहला definition जो हमने दो law observe करने होती है दो assumptions कौन कौन से होती है और साथ क्या है कि उसकी limitations क्या क्या होती है इदर आते हैं तो हमारे पास क्या है कौन कौन सी calculations होती है इदर इस हाथ पर क्या लिखते होते हैं कैसे लिखते होते हैं इदर इस हाथ पर क्या लिखते होते हैं हम जब कभी chemical equation लिखते हैं ऐसे लिखते होते हैं यहाँ पर होते हैं reactant होते हैं reaction करके वो क्या बनाते होते हैं product बनाते होते हैं ठीक है तो मैंने यहां में जो चीज़े लिखे हुए जो इस हाथ पे लिखे में वो reactants के बारे में बताया हुए जो उस हाथ पे चीज़े लिखे हुए वो क्या है product के बारे में तो हम कहेंगे यह तीन relation बताती है स्टाइशिमेटरी calculations करने में कौन कौन से mass mass relationship क्या मतलब कि अगर हमें reactant का mass पता हो चीक है तो हम क्या कर सकते हैं product का mass find कर सकते हैं कि आगे कितनी product बनेगी कि अगर मैं कि 10 gram में एक चीज़ को react करवा रहा हूँ तो मुझे पता होगा आगे कितने gram product उससे बनेगी mass small relationship mass small relationship में क्या होगा कि हम अगर mass पता कर लें किसी इसका reactant का हमें पता हो हम assume कर लें question में के अगर मैं इतना react कर वा हूँ mass तो मुझे more पता चालेंगे किसके product के और अगर क्या हो mass और volume में conversion करने हो तो अगर मुझे reactant का mass पता है तो मैं product का volume find कर सकता हूँ कुर्य क्या है कैसे reverse कैसे कर सकते हूँ मुझे mass पता हूँ mass return का कि यह reverse भी होता है ऑलेट भी calculation कर सकते होते है mass mass relationship को मैं उलेटर लिख में से तो कोई फराग नहीं पड़ेगा इसलिए एक बार लिखा हुए मास वालियम को भी लिखा हुए और फिर वालियम मास भी कार सकते होते हैं लेकिन वह ज्यादा कॉंप्लेक्स एक्जेम्पल है बूक के अंदर वह क्याक्यूशन नहीं दिया हुई इसलिए उन्हानीं गया हुए जो बुख में आपने आगे यह क्या होगी कि अभी आपको गर इसुटरी के यह मास-मास बिश्यूर्स मास मोल रिलेश्यूश्यश्शिप क्या होता है तो यह दो आपकी इंदर क्या उसकर नहीं है नुमर्त ता तीके?